जी दोस्तों, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। सफलता भी उन्हें हासिल होती है जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। तो उत्तर प्रदेश एनएचएम गवर्नमेंट फिर लेकर आई है सत्रह हज़ार वैकेंसी आज की डेट छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस पे। आइए देखते हैं वैकेंसी के बारे में क्या कह रही है वैकेंसी। वैकेंसी है ANM, staff nurse, lab technician और फार्मासिस्ट के लिए। तो यहाँ देख सकते हैं सत्रह हज़ार टोटल वैकेंसी है अलग अलग डिपार्टमेंट में। N U H M urban health mission, national urban health mission, जिसके तहत स्टाफ नर्स की टोटल छः सौ चौरासी, लैब टेक्नीशियन दो सौ बयासी, फार्मासिस्ट दो सौ नौ, ए एन एम आठ सौ सात। यहाँ गौर करने वाली जो बात है वो ये है कि जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है उसमें अदर स्टेट वाले कैंडिडेट भर सकते हैं, बट ये जो कैटेगरीज है दूसरी वो सब सिर्फ यूपी डोमिसाइल वालों के लिए ही एलिजिबल है, एप्लीकेबल है। तो आप यदि अदर स्टेट से है तो आप अनरिजर्व कैटेगरी में ही फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अब देखते हैं आगे इन वैकेंसियों में क्या है खास। तो स्टाफ नर्स की उन्नीस हज़ार एक सौ एक तनख्वाह, लैब टेक्नीशियन की तेरह हज़ार छः सौ छियासठ, फार्मासिस्ट की उन्नीस हज़ार एक सौ एक, ए एन एम की दस हज़ार नौ सौ पंद्रह। इसके बाद में इसी तरह से D H S district health society staff nurse की जो एच डी यू में आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे अलग सैलरी लिखा हुआ है, तीन सौ छिहत्तर पोस्ट है, तीस हज़ार बेस ऑनरेरियम प्लस,
मोबाइल।
तो उसमें आपका तीस हज़ार कैसे होने वाला है, ये टोटल एच डी यू अलाउंसेस मिल रहा है यहाँ पे दस हज़ार का एक्स्ट्रा, बीस हज़ार सैलरी के अलावा। तो इस तरह से यहाँ एच डी यू में एक अच्छा सैलरी है, ठीक है। बाकी सब में यदि आप चेक करते हैं तो सेम सैलरी है। फिर आप दोबारा मैटरनल हेल्थ में आते हैं तो स्टाफ नर्स में सैलरी में यहाँ पे चेंजेस है, यहाँ तीस हज़ार है स्टाफ नर्स का, ए एन एम का भी यहाँ सैलरी ज़्यादा है बारह हज़ार, क्योंकि मैटरनल हेल्थ वाले जो है डिलीवरी वाले वार्ड में काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ उनका जो है सैलरी थोड़ा सा डिफरेंट है। कम्युनिटी प्रोसेस में सेम सैलरी है। आर बी एस के में भी आप देखिए सैलरी में डिफरेंस है। तो फॉर्म भरते समय आप ये ध्यान रखें कि आपका एक्सपीरियंस कैसा है, किसका है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही फॉर्म को भरें। और हम इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में अभी बात करेंगे जब नीचे हम इसका डिटेल पढ़ेंगे वैकेंसी का। अब देखिए चाइल्ड हेल्थ में बीस हज़ार पाँच सौ सैलरी है, इसके अलावा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में आप देखेंगे तो यहाँ भी जो सैलरी है वो बीस हज़ार पाँच सौ है। नेशनल प्रोग्राम में जो है सैलरी सेम सैलरी है। एनसीडी प्रोग्राम में बीस हज़ार सैलरी है, ठीक है। नर्सेस की हम यहाँ बात कर रहे हैं और ब्लड बैंक में भी बीस हज़ार सैलरी है। तो हम ये यहाँ देख रहे हैं एक चीज़ कि सैलरी बीस हज़ार से लेके तीस हज़ार अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट है। तो आपका जैसा एक्सपीरियंस हो आप उस हिसाब से अपना यहाँ पे भरिए, ठीक है। अब यहाँ पर गौर फरमाने वाली बात क्या है डिफरेंट कि ए एन एम की पोस्ट तो मेल फीमेल्स के लिए ही है, फीमेल्स के लिए ही होगी, यहाँ ये लिखा हुआ है। बाकी और कोई भी यहाँ पे खास बात नहीं है। एप्लीकेशन सत्ताईस तारीख से भरे जाएंगे और बारह बारह इसकी लास्ट डेट है क्लोज़ करने के लिए। पंद्रह दिन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म खुले हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नोट, ये नोट उनके लिए है जिन लोगों ने कोविड के दौरान हॉस्पिटल्स में छः महीने, साल भर, डेढ़ साल काम किया था। तो उनके लिए गवर्नमेंट ने क्या प्रोविज़न किया है कि जिसने सिक्स मंथ काम किया है वो five percent mark extra bonus अंक मिलेंगे, जिसने एक साल किया है उसे दस परसेंट और जिसने डेढ़ साल किया उसे पंद्रह परसेंट। तो ये है उन लोगों के लिए जिन्होंने गवर्नमेंट के किसी भी विभाग में कोविड में काम किया है, उन लोगों के लिए है ये बाला कि जैसे आपको याद हो तो कोविड की vacancies निकली थी अलग से हॉस्पिटल्स में छः महीने के लिए, साल भर के लिए, फिर बाद में उनको ख़त्म कर दिया गया था पोस्ट को। तो ये प्रोविज़न उनके लिए है, ठीक है। अब यहाँ देखिए minimum qualifying mark in the computer based test तैंतीस परसेंट होने वाले हैं जनरल के लिए, ठीक है। तो जनरल के लिए यहाँ तैंतीस परसेंट, तैंतीस नंबर लाना कम से कम अनिवार्य है पास होने के लिए, ठीक है। चाहे पोस्ट खाली जाए, यदि आपके तैंतीस नंबर नहीं आए हैं तो वो पोस्ट खाली रहेगी, आप क्वालिफाई नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे कोविड एक्सपीरियंस के बारे में, तो अपना कोविड एक्सपीरियंस आप यहाँ पे अटैच करके चले इसमें, जिससे आपको यहाँ पे इसका बेनिफिट मिल पाए। एज लिमिट चालीस साल तक की है, अठारह से चालीस साल की, ठीक है। अब देखते हैं क्वालिफिकेशन पे आते हैं स्टाफ नर्स के लिए G N M, B S C nursing, ठीक है, और जो कॉलेज है वो एफिलिएटेड होना चाहिए, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर हम देखते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए क्या शर्त रखी गई है।
Registration from UP nursing and midwife council at the time of online submission of application. ठीक है, तो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। आपने यदि रजिस्ट्रेशन कहीं और का या स्लिप भी अप्लाई की है तो भी आप अप्लाई करके प्रोसेस कर सकते हैं, वो चीज़ें बाद में कंसिडर की जाती है। ठीक है, उसके बाद में सेम ए एन एम में है, ए एन एम का कोर्स होना चाहिए और एप्लीकेशन भरते समय आपके पास में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। फार्मासिस्ट में भी सेम प्रोसेस है, फार्मेसी होनी चाहिए आपके पास में, डी फार्मा या बी फार्मा। और लैब टेक्नीशियन में भी सेम प्रोसेस है, आपके पास में एम एल टी होना चाहिए और या फिर आपके पास में टेन प्लस टू साइंस के साथ होना चाहिए और डिप्लोमा होना चाहिए एम एल टी वाला। तो ये यहाँ पे क्वालिफिकेशंस रखी गई है और आपका इंस्टीट्यूट सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से एफिलेटेड होना चाहिए और यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपका। ठीक है, तो ये यहाँ पे क्वालिफिकेशंस के लिए रखा गया है। तो अब यहाँ पे बात आती है कि सैलरी अलग-अलग है लेकिन क्वालिफिकेशन सबके लिए एक ही है। ठीक है, तो आप अपने कंपटीशन लेवल के हिसाब से फॉर्म को फिल कर सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन के लिए सीबीटी टेस्ट होना है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है। ठीक है, टेस्ट सिटी जहाँ तक है लखनऊ और कानपुर रहा करती है, हो सकता है और भी रहे, तो वो अभी यहाँ पे एक्सपोज नहीं की गई है। और अब देखते हैं एग्ज़ाम के बारे में क्या है। एग्ज़ाम में 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। ठीक है, 2 आवर्स का होने वाला है, 2 आवर्स का पेपर ये होने वाला है, जिसमें 80 नंबर का आप टेक्निकल टेस्ट होगा, यानी कि आप यदि नर्सिंग से भर रहे, एएनएम से भर रहे, एलटी से भर रहे, तो 80 नंबर का पेपर वही होने वाला है। और 20 नंबर का आपका जीएस का पेपर होने वाला है, जीके जीएस का, जिसमें general aptitude, reasoning, general awareness और कंप्यूटर आने वाला है। ठीक है, इसके बाद में यदि हम आगे देखते हैं तो आगे और कोई ऐसी खास बात नहीं है जो यहाँ पर पढ़ने वाली बात है। ठीक है, अब देखिए यदि कोई व्यक्ति मैटरनल हेल्थ में भी भर देता है फॉर्म और ये वो एनसीडी में भी फॉर्म भर देता है नर्सिंग में, एक तीस हज़ार वाली सैलरी पे और एक पच्चीस हज़ार वाली सैलरी पे, तो उन लोगों के लिए क्या प्रोविज़न है? तो उन लोगों के लिए पॉइंट नंबर 9 पढ़ रहे, for candidate who filled multiple applications, NHM reserve the right to schedule online examination in single और multiple shift. In case the examination schedule in single candidate have to apply for multiple post may choose to appear for any of the post at their sole discretion.
यदि एग्ज़ाम एक ही टाइम पे हुआ तो कुछ नहीं होने वाला है, यदि एग्ज़ाम अलग अलग टाइम पे हुआ तो ही कुछ इसमें हो सकता है। ठीक है, यदि कैंडिडेट एक से ज़्यादा एप्लीकेशन भरता है सेम वैकेंट पोजीशन के लिए तो उसका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो फॉर्म आपको थोड़ा यहाँ पे सोच समझ के ही भरना है। वेट लिस्ट जो आने वाला है वो वन रेशो तीन आने वाला है, यानी कि एक पोस्ट पे तीन लोग वेटिंग लिस्ट में दिए जाएँगे इसके बाद में। ठीक है, सिलेक्शन जो है प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है। एज का हमने यहाँ पे बात कर ही ली थी। और ऑनलाइन फॉर्म भरना है और सबसे ख़ास बात यह है कि फॉर्म जो है वो बिल्कुल फ्री है, कोई भी यहाँ पे चार्ज नहीं है। फॉर्म भरते समय दो स्टेप होंगे, उन दोनों स्टेप को कंप्लीट करके और अपना सारा डॉक्यूमेंट अटैच करना है। डॉक्यूमेंट कुछ भी भेजना नहीं है और जो भी कॉल लेटर होगा वो ऑनलाइन ही आएगा मेल पे, आपको मेल चेक करते रहना है। ठीक है, कोई भी कॉल लेटर घर पे नहीं आएगा, पोस्ट पे नहीं आएगा, वहाँ सिर्फ ऑफ़र लेटर आया हो सकता है आए। तो अब कोई भी कॉल लेटर एग्ज़ाम के लिए मेल घर पे नहीं आएगा, तो आपको मेल हमेशा चेक करते रहना है और फॉर्म को भर के और आपको ये सारी चीज़ें वहाँ पे अपलोड करनी है, जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। अपलोड करने के बाद में और आप फॉर्म को सबमिट कर देंगे। तो ये है खास बात और इसके नीचे प्रारूप है ओबीसी के लिए, ठीक है। और यदि आप देखना चाहते हो कि कहाँ पे कौन सी vacancy किस डिपार्टमेंट में है, किस जगह पे है, तो आप नीचे पीडीएफ में सारा सब कुछ ये भी चेक करके और अपना फॉर्म उस तरह से भर सकते हैं। तो पीडीएफ के लिए आपको यहाँ पे telegram channel का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप पीडीएफ इसका ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। टोटल जो पोस्ट है अप्रॉक्सीमेटली सत्रह हज़ार दो सौ के आसपास है। काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में है। तो आप यहाँ पे अप्लाई करके और अपना कैरियर बना सकते हैं। Thank you friends.